नमस्का साथियो वो मेरी प्यारे पसपालक भाईयो मैं डॉक्टर दुरुगेश कटारा और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर ग्रुवेट में साथियो हमारे पसपालक भाई वो डेरी फार्मर पसुओं को यानि गाय भहस को इसलिए पालते हैं साथियो उन्हें दो रूप से फायदा होता है पहला मिल्क प्रोडेक्शन दूद पातन से दूसरा साथियो जो वो बच्चे पैदा करते हैं उनसे यदि साथियो ब्याते ही यानि कालविंग करते ही हमारे पसुओं के दूद में कोई खरावी आने लगे तो साथियो हमारे पसपालक भ कि उनके थनों में से खून आने लगता है ये क्यों आता है इसका कारण क्या है और क्या ये सही हो सकता है या नहीं होता है आज का जो टोपिक है वो साथियो इसी बात को ले करके है जब हम एक पसपालक के यहां पहुँचे तो साथियो देखते हैं उनकी मूझवानी कि उनक कि अग간नाय कर सब्सक्रणाय कर दिया है जिए अपकी जो गाय है इसने बच्चा दिया है इस कल आपके साम को दिया कल साम को बच्चा दिया था अच्छा यह आपने खून कब देखा इसके अब साम को मिलकिंग कर ली इसकी नहीं अभी नहीं अब चेक किया जाएगा लेकिन कल साम का सुबह जब आपने देखा तो इसके थनमे से दूद आ रहा था तो इसा तो नहीं पिछली बार भी नहीं आया हो तो मतलब आज ही देखा है इसके थनमे खून मतलब पीछे वाले थनमे खून आ रहा है यही समस्या है चारा वारा सब कुछ खा रही है चलो उस दूद को निकाल के दिखाओ कैसा खून आ रहा ठीक है साथियो पसू के एक थनमे से खून आ रहा है यह खून आता कहां से है और साथियो आज मैं आपको बताने वाला हूँ अड़र के अंदर ऐसी कौन सी चीज होती है जो दूद का निर्मार करती है और साथियो इसके अंदर बलड भी होता है लेकिन साथियो यह कुदरत की एक ऐसी चीज होती है जो दूद उत्पादन करती है खून मैंसे भी ये देखिए साथियो अभी जो present condition में आपके सामने जो दूद आया है साथियो वो लालामी कलर का है इसे आप बहतर जब समझ पाएंगे साथियो कि किसी दूसरे यानि स्वस्त थन मैंसे मिल्क निकालने के बाद में दोनों को पास पास लाये जाएगा और दोनों का different यानि अंतर देखा जाएगा कि किसका color कैसा है और स्वस्त का कैसा है अब देखिए साथियो आपको स्क्रीन पर ये clear देख रहा होगा कि जो मैं उठे से आपको ये सारा गर रहा हूँ ये बिल्कुल clear दूद है एकदम वाइट और ये देखिए साथियो ये लाला में color का है साथियो जब ब्याने के बाद मैं दूद लाला में color का हो जाए तो साथियो ये किन कारणों से होता है आज मैं ये भी बताऊंगा और आज आपको ये भी बताऊंगा किसके जो कारण होते हैं साथियो दो रूप के होते हैं पहला चोट लगना दूसरा साथियो clinical या subclinical थनेला होना जी हाँ साथियो मेस्टेटिस अब मैं आपको ये भी बताऊंगा साथियो के clinical थनेला या subclinical थनेला की क्या पहचान है और आप कैसे पहचानेंगे आपके पसू को अडर में चोट के कारण ये हुआ है तो सबसे पहले ये जानने की कोसिस करते हैं साथियो अडर के अंदर होता क्या है साथियो हमारे पसू का जो अडर होता है वो बहुत सारी छोटी छोटी कोसिका है जी हाँ साथियो जिसे हम lekti for cells कहते है साथियो lekti for cells जितने ज़्यादा पसू के होंगे साथियो वो पसू उतना ही अच्छा milk production में अच्छा होता है साथियो छोटी छोटी जो lekti for cells होती है इनसे ही lekti for tissue का निर्माड होता है जी हाँ साथियो tissue को हम कूतक भी बोलते है साथियो इन lekti for tissue में blood का प्रभाव बहुत ज़्यादा रहता है और साथियो जब पसू हमारा carving के लिए अपना time लेता है और उसका driving का दिन बहुत नज़्यादी का आJAता है साथियो तो हम उसे बहुत सारे पोसक तक तो देते हैं लेकिन साथियो वो पोसक तक हमारी आंतों में abdrb होकर के भोजन के रूम में जैसे जैसे blood के जरिये पूरी बॉड़ी में फैलते हैं साथियो तो उनका इस्ट्रोड जो होता है वो अडर के अंदर होता है और साथियो लेक्टिफर्ट टिशूओं में ब्लड की कोसका है यानि ब्लड की जो वेंस होती है साथियो बहुत तेजी से बहते हैं और साथियो दूद नदेने के कारण पसू के अंदर एस्ट्रोजन हार्मोन भी भणने लगता है क्योंकि काल्विंग के समय पे साथियो हम अपने पसूओं को हरा चारा भी खलाते हैं बह बैठता है उठता है और कभी कभी उपर से गिरता है इन सारी कंडिशनों में साथियो क्या होता है पसू के अडर में चोट लग जाती है साथियो अब चोट जो लगती है उसकी पहँचान क्या है साथियो यदि दूद में केवल लालामी कलर आ रहा है तो आप ये समझ लहें कि अडर के अंदर चोट लगी हुई है यदि साथियो अडर के अंदर स्वैलिंग भी है और जो क्लोटिंग टाइप के छिचड़े आ रहे हैं थन में से और थन को पकड़ने पर आपको चरचर की सी आवाज होती है या फिर आपको लगता है थन के अंदर कुछ भरा हुआ है और जब उसे निकालने की कोर्सिस करते हैं साथियो तो टी टी स्टोनिस में वो चिचड़े फस जाते हैं बलड टाइप के क्लोटिंग होती है साथियो बलड की तो आप ये समझे लें साथियो ये क्लिनिकल मेस्टिंटिस है और जो नॉर्मल कंडिशन का होता है साथियो जिसमें दूद केवल लालामी कलर का होता है वो केवल एक चोट के कारण होता है इस कंडिशन में इसका इलाज क्या करें साथियो ये जो गाय है इसका जो दूद है वो नॉर्मल कंडिशन से लाल हो चुगा है और जो क्लिनिकल मेस्टेटिस होता है साथियो उसकी सबसे बहतर दवा क्या होती है ये किसी आने वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा साथियो जैसे ही इस तरीके का मुझे केस मिलेगा क्लिनिकल मेस्टेटिस या सबक्लिनिकल मेस्टेटिस का साथियो मैं आपको वो भी बताऊंगा लेकिन इस पसुका जिसमें केवल ब्याने के बाद या मिडिल के अंदर दूद में खून आ जाए लेकिन छिचडे नहों तो उसका इलाज किस प्रकार करना है ये थोड़ा जानने की कोसिस करते है सबसे पहले साथियो इंजेक्शन के रूप में हम लेंगे बिटामिन सी जिसे हम 30 ml या साथियो बिटामिन सी के एमपुल भी आते हैं 5 ml के उन्हें 6 एमपुल पसू की गर्दन में इंट्रामस्कुला लगाए जाएगा और साथियो आप बिलोड क्लोटिंग का कोई भी इंजेक्शन भी ले सकते हैं जिसमें इथामाइसलेट साल्ट हो 20 ml लगाए या साथियो टेक्सामिनिक एसिड साल्ट में कोई भी इंजेक्शन 30 ml या 20 ml पसू की गर्दन पर लगा सकते हैं यह दौनों इंजेक्शन साथियो बिलोड क्लोटिंग इंजेक्शन है और तीसरा इंजेक्शन साथियो आप कैल्शियम का 30 ml का इंजेक्शन इंट्रमस्कुला लगा सकते हैं यह हुए साथियो इंजेक्शन इसमें आपको कोई भी एंटी वाइटी लेने की ज़रूवत नहीं है अब ओरली टीटमेंट साथियो क्या करेंगे जिसका मैंने बहुत अच्छा रेजल्ट देखा है ओरली टीटमेंट में साथियो आपको लेना है नो मश्टी पॉडर जी हाँ साथियो इसका भी मुझे बहुत अच्छा रेजल्ट मिला और दो दिन मैं ये बिल्कुल क्लीन कर देता है दूद को जिसमें खुन नहीं आता है और उसमें क्या करना है साथियो आपको एक पुडिया परडे इसमें चार पाउच होते हैं साथियो नो मश्टी पाउच में एक पाउच परडे अपने पसू को खिलाना है लगाता चार दिन तक आप देखेंगे साथियो दूसरे दिन से ही उसका जो दूद है वो बिल्कुल साफ होने लगता है और साथियो ओरली डूटू में और पसू को क्या दे सकते हैं आप कम से कम 15 ग्राम कपूर को 5 ग्राम कपूर परडे केले में रख करके साथियो अपने पसू को खिला सकते हैं इससे क्या होगा साथियो उसका जो दूद है वो भी बिल्कुल क्लीन होने लगेगा और आपका पसू स्वस्त हो जाएगा किनी किनी पसूओं में देखा गया है साथियो हम अपने पसूओं को जिसमें दूद में खून आता है डिटॉल जी हाँ साथियो 20 ml डिटॉल को 2500 ml पानी में मिक्स करके पसू को लगातार 2 दिन तक दे सकते हैं जी हाँ 20 ml डिटॉल इससे भी साथियो आपके पसू के जो वो मिल्किंग कर रहा है जिसमें खून आ रहा है वो भी बिल्कुल क्लीन होने जाएगा दूद साथियो ये जो मैंने ट्रीटमेंट बताया साथियो ये बिल्कुल एक ट्रीटमेंट है और जाला तरह साथियो 99 नहीं मैं कहूंगा 100% इससे बिल्कुल पसू बिल्कुल फिट हो जाते हैं और दवारा से जो पस बालकी समस्या होती है ये साथियो बिल्कुल दूर हो जाती है यदि आपने इस तरीके का ट्रीटमेंट इस कंडिशन वाले पसू पर किया तो आपका पसू साथियो बिल्कुल फिट हो जाएगा और दवारा से उसका दूद भी स्वस्त हो जाएगा इनी सारी बातों को लेकर कि साथियो मैं आपस से विदा चाता हूँ परणाम और आपसे मेरी रुक्वेस्टेस आती हो यदि आप मेरी चैनल से अभी नए ने जुड़े हैं तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें वह चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकोन दबाएं ताकि आने वाली सभी वीडियो के दन्यवा